नकारात्मक ऊर्जा को करे दूर पीली सरसों। कुछ लोगों की मान्यता है कि घर में रखे पीले सरसों को नकारात्मक ऊर्जा को दूर करने के लिए उपयोग किया जा सकता है। पीली सरसों को कपूर के साथ पीले कपड़े में बांधकर पोटली बनाने के बाद उसे घर के मुख्य दरवाजे पर लटकाने से नकारात्मक ऊर्जा कम होती है। कुछ लोगों के अनुभवों के अनुसार इसका उपयोग शांति और सकारात्मकता बढ़ाने के लिए किया जाता है। अगर आपके घर की आर्थिक स्थिति काफी समय से सही नहीं चल रही है और दिन ब दिन कर्ज बढ़ता जा रहा है, तो ऐसे में समस्या से छुटकारा पाने के लिए घर के मुखिया की पीली सरसों से नजर उतरनी है और उस सरसों को दूर ले जाकर किसी चौराहे पर फेंक दें। इस उपाय से परिवार के सदस्यों की परेशानी भी खत्म होगी। पैसों की परेशानी दूर करने के लिए अगर आपके ऊपर भी बहुत कर्जा है या आपके घर भी पैसों की कमी है तो पीली सरसों को चांदी कटोरी में कपूर के साथ जला दें। इससे व्यापार में आने वाली परेशानी दूर हो जाएगी और पैसों की समस्या दूर हो जाएगी। अगर आपकी जिंदगी में काफी पैसों की कमी है तो प्रत्येक गुरुवार को गंगाजल की मदद से पीली सरसों को अच्छे से शुद्ध करें। फिर सरसों को कपूर की मदद से पीले वस्त्र में बांधकर आपके घर के मेन गेट पर लगा दें। नजर दोष को दूर करने के लिए यह वास्तु के अनुसार पीली सरसों को घर के सभी कमरों और कोनों में छिड़क दें। इससे लगी नजर भी दूर होगी और सुख समृद्धि बढ़ेगी।